यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आत्मी की अंगेरियन आर्पी और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपिंशिप्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जी चुका था और सब को अल्मोस्ट कंफर्म था के 1940 में जो ओलम्टिक्स होने वाले हैं उसने गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस्ट शूटिंग है बनाना है बेस्ट बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस्ट शूटिंग है सिर्फ दो साल का फ़क्त है 1938 में एक आर्मी का ड्रेनिंग कैम चल रहा था जो कि वो आर्मी में था था तो एक एकसिडेंट हो गया उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीतना था उसमें एक हैंड ग्रेनिट फट गया और वो हाथ चला गया जो उसका सपना था जो फोकस था सब ख़ता उसके पर दो रास्ते थे एक तो ये कि वो भाकी की पूरी जिन्दगी रौता रहे और कहीं जा गर गए छुप जाए या अपना जो गोल्ड भा जिस पे उस نے फोकस किया हुआ ता उसको पखड़कर गर गए रहे तो उसने फोकस किया उस पे नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उस पे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आंड एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसका हॉस्पिटल में इलाज चला, साथ के ले और साही एक महीने बाद और भी ट्रेनिंग शुरू करती है, साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद, अतलब के 1939 में वो वापिस आया नाशनल चैंपियन्शिप्ट हो रही थी मही पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे बिस्टोई शूटर्स थे वाँके उन्होंने जहां करके उसको कंग्राचुलेट किया बागी यार देखो, ये होता है जस्बान, ये होती है स्पोर्च्में स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहां पर आए हो हमको देखने के लिए और हमारा उसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने में आया है तुम्हार साथ कॉंपीट करने आया हूँ तुमसे लड़ने आया हूँ बैयार हो जो और कॉंपेटिशन हुआ बाकी सब भाहा पर जितने भी लोग थे वो कॉंपीट कर रहे थे अपने बेस्ट हैंड से यह कॉंपीट कर रहा था अपने अपने ओनली हैंड से जीत क्या हूँ लेकिन वो यहां नहीं रुपा इसका गोल फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस कंट्री का नहीं इस पूरी दुनिया का बेक्श शूटिंग हैं बनाना है उसनमना सारा फोकुस उठा करके डाला नाइंटीन फॉर्टी पे जब उल्मिक्स होने वाला थी लेकिन नाइंटीन फॉर्टी से ओलम्पिक्स एक डाल दिया नाइंटीन फॉर्टी फॉर्टी फॉर्मिक्स होने वाले थी उसके उपर नाइटीन फॉर्टी फॉर्मिक्स होने वाले थी वो भी कैंसल होती है वर्ल्ड वार के विजसे फिर से कैंसल है इसने इमना सारा फोकुस उठा करके डाल दिया नाइटीन फॉर्टी ऐट की ओलम्पिक्स नाइटीन फॉर्टी एज थी अठाइस साल नाइटीन फॉर्टी एज हो चुकी थी फॉर्टी एट इयर्स और जो यंगर जो प्लियर्स आते हैं निकल करके उचसे कॉंपीट करना मुश्किल होता चला जाता है लेकिद मुश्किल नाम का यवर्ट थाई दी उसकी डिक्सरी दी वो गया पुरे वर्ल्ड के बेस्ट सुटर्स आयों थे जो अपने बेस्ट अच्छों कॉंपीट कर रह था और अपने उल्ली अच्छों कॉंपीट कर रह था और कौन जी था जमान पिदी ओनली हैंड लेकिद वो तब भी नहीं रुका नाइटीन फिफ्टीड वनमिक्स दुबारा क्पेट किया उसके और इसबर गोल्ड मेल का जी था ता गैर अली जा शाल बात दुबारा से और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया ओलम्टिक से इस पर्टिकलर कॉंपिटिशन में उससे पहले किसी भी अट्लीट ने लगातार दो गोल मेडल्स नहीं जीते अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ उसके पास लिस्ट होगी बहानों की कि मैं इस वजह से फेल हुआ अपनी लाइफ में इस वजह से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत नंबी आप उसी तरफ विनर के पास चले जाओ उसके पास में हजार वज़े होगी और बहुत ब मूज़े होगी जो वो करने की जो भो करना चाहता है और यह कर जाएगा झाल झाल